Hello students, homework help एक बार फिर से हाजर है आपके सामने एक नया निबंद लेकर जिसका शीरशक है शिक्षक दिवस पर निबंद या जिसे आप कह सकते हैं टीचर्स डे पर निबंद इस आर्टिकल में आप जानेंगे कि शिक्षक दिवस क्यों मनाया जाता है कक्षा 6 से 12 के बच्चे इस निबंद का उपयोग अपने परिक्षाओं में कर सकते हैं चली शुरू करते हैं इससे पहले मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि इस साल शिक्षा नीती में बहुत से बड़े बड़े परिवर्तन किये गए हैं शयद आप लोग इस चीज से वाकिफ होंगे तो इस साल से रटन की बजाए बातों को अच्छे से समझे तो इस निबंद में भी आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि हमें इसे कैसे लिखना है केवल यह ना सोचें कि जो निबंद मैं लिखा हुए उसको हम कॉपी पेस्ट कर लें और लिख दें और काम खता हो जाए उसको समझिए और उस शिक्षा का महत्व शिक्षा के बिना मनुष्य अधूरा है और शिक्षक के बिना जीवन अधूरा है बिना गुरू के ग्यान का मिलना असंभव है ग्यान के बिना मनुष्य जानवर से अधिक नहीं क्योंकि वे उचित अनुचित में भेद करना नहीं जानता गुरू शिश किसी स्वार्थ के अपने विध्यार्तियों को सफलता की उचाईयों तक नहचाने में लगे रहते हैं आपको मालूम होगा हमारे देश में जो बहुत ही प्रचलित रहे हैं पुराने समय की गुरू शिशे इन सबका उल्लेक मैंने इस निबंद में नहीं किया है लेकिन आप चाहें तो आप इसको यहाँ पर बता सकते हैं चलिए जानते हैं कि शिक्षर दिवस क्या है शिक्षर दिवस भारत के पहले उपराश्रपती डॉक्टर सर्व पली राधा कृष्णन का जन्म दिन होता है उसके बाद बताईए कि है कब मनाया जाता है इसलिए जब वे उपराश्रपती से राश्रपती के पद पर आए तो उनके बहुत से मित्रो और उनके स्टूडेंट्स ने उनसे ये रिक्विस्ट की कि हम आपका जन्म दिन मनाना चाहते हैं उन्होंने बड़ी ही विनम्रता से जवाब दिया कि उनका जन्म दिन मनाने की बज़ाए यदि इस दिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाए तो उन्हें अधिक खुशी होगी तभी से यह दिन भारत में 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है यह बता दिया कि यह क्या है कम मनाया जाता है क्यों मनाया जाता है उसके बाद क्योंकि यहां पर हमने सर्वपली डॉक्टर राधा क्रिश्णन का जिक्र किया है तो उसके बारे में हम एक पाराग्राफ लिखेंगे क्रिश्णन दर्शन शास्तर विशे के बहुती महान प्रोफेसर थे दर्शन शास्तर का मतलब है फिलोसफी ने अपने कारेकाल में कहीं सम्मान अरजित किये जिन में से भारत रत्न भी एक है डॉक्टर राधा कृष्णन ने अपने लेखों और भाषनों के द्वारा विश्व को भारतिय दर्शन शास्तर से परिचित कराया डॉक्टर राधा कृष्णन समूचे विश्व को एक विध्याले मानते थे उनका मानना था कि शिक्षा के द्वारा ही मानव मस्तिश्क का सदुपयोग किया जा सकता है दर्शन जैसे गंभीर विशे को भी वे अपनी शैली से सरल और रोचक बना दिया करते थे इसलिए उन्हें एक माहन शिक्षक के रूप में याद किया जाता है इसके बारे में आप ये बता सकते हैं कि इसे कैसे मनाया जाता है शायद आप सभी जानते होंगे कि स्कूल और कॉलेजिस में शिक्षा तिवस या टीचर्स डे मनाने का प्रचलन है बारवी कक्षा के छात्र और छात्राई अपने शिक्षकों की तरह ही तयार होकर आते हैं लड़कियां साड़ी इत्यादी पहन कर आती हैं और लड़के पैंट शर्ड अच्छे से या कोट वगरा में तयार होकर आते हैं इस दिन विद्यालों में कोई पढ़ाई नहीं होती, अध्यापक और शिश्य सभी इस समहरों को मिल कर मनाते हैं, बच्चे अपने अध्यापकों के प्रती आभार व्यक्त करने के लिए नाटक, भाशन, समवाद, नृत्य या गाने की माध्यम से शिक्षकों को धन्यवाद कर करते हैं, शिक्षकों के बारे में बहुत सी कोटेशन, बहुत सी अच्छी बाते आपको मिल जाएंगी, आपको एक अच्छी कोटेशन जरूर डालिए अपने निबंद में, जैसे मैंने यहां लिखा है आपके सामने, गुरु गोविंद दोवू खड़े, काके लागू पा आपके अध्यापक अंदर आ रहे हैं, और दूसरे दर्वाजे से भगवान अंदर आ रहे हैं, तो आप एक दुविधा में पड़ गए कि आपको किसके पाए लागना है पहले, आपको किसके चरण स्पर्ष करने है पहले, तो यहां पर गुरु को भगवान से भी उपर का दरजा दिया गया है, इस दोहे में कहा जा रहा है, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियों मलाए, कि पहले हमें गुरु के चरण स्पर्ष करने होंगे, क्योंकि गुरु ने ही हमें गोविंद से मिलने का रास्ता दिखाया है, इसके बाद एक पाराग्राफ आप डाले से उपर का दर्जा दिया जाता था लेकिन वर्तमान युग में शिक्षक और शिष्षे के रिष्टे में कुछ परिवर्तन आ गये हैं कुछ अच्छे और कुछ बुरे ऐसा नहीं है कि जिनसे हम सिख्षा प्राप्त करते हैं केवल वे ही हमारे गुरु हैं जीवन में जिससे भी कुछ सीखने को मिले वे सभी हमारे शिक्षक हैं अभी तो आप लोग बच्चे हैं जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ेंगे उम्र में तब आपको पता लगेगा कि दुनिया में ऐसे आपको बहुत से लोग मिलेंगे जो आपको कुछ न सिखाएंगे यह आप पर निर्भर करता है कि आप उन बातों में से कितने को एब्जॉब करते हैं अच्छे तरीके से हमेशा अपने जीवन में यह कोशिश कीजिए कि अच्छी बातों को ग्रहन कीजिए और बुरी बातों को वहीं छोड़ दीजिए लिखित फर्म आपको ह समझ नहीं आएंगे जादा शुद्ध हिंदी है उनका अर्थ दिया गया है आप उसे पढ़कर समझ सकते हैं मैं एक बार जल्दी से पढ़ जेती हूं उचित यानि कि जो ठीक है सही है अनुचित उचित का विलोम शब्द है अनुचित गलत या बुरा आतुर आप कुछ ज सान्य के लिए बेचैन है स्वार्थ कि सिरफ अपने बारे में सोचना अपना मतलब निकालना जैसे जब कोई व्यक्ति केवल अपने बारे में सोचता है तब हम कहते हैं कि वह बहुत ही स्वार्थी इंसान है क्रित अग्यता जब कोई व्यक्ति हमारी मदद करता है तो हम उस आपके स्कूल में प्रिंसिपल मैम या प्रिंसिपल सर के नीचे वाइस प्रिंसिपल होते हैं उनसे छोटे प्रिंसिपल से ओधे में छोटे लेकिन टीचर्स से बड़े उन्हें वाइस प्रिंसिपल कहा जाता है उसी प्रकार उप राश्ट्रपती राश्ट्रपती से एक छो और आप अपने परिक्षाओं में बहुत अच्छे अंक पा सकें